तो आज मैं आपको बताऊंगी सिंपल सलवार की कटिंग एंड स्टिशिंग इस वीडियो में मैं आज आपके सारे डाउट्स जो थे उसे मैं क्लियर कर दूँगी तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं तो यहां पर मैंने यह सलवार बनाने के लिए धाई मिटर कपड़ा लिया हुआ है जिससे पहले इस तरह से फोर फोल्ड कर देना है तो अब यहां पर नीचे हम पहले दो इंच पर एक निशान लगा देंगी यह पट्टी हमारी मोहरे फोल्ड के लिए होगी तो दो इंच पर निशान लगा के इसे पहले सिधा कर लेंगी तो अब यहां पर लंबाई का निशान लगाएंगी तो टोटल लेंग थे 38 इंच तो इसमें से हम उपर से 7 इंच बेल्ट के लिए माइनस करेंगे और निशान लगा देंगे और आधाईश हमें उपर की तरफ सिलाई मार्जिन के लिए लेना है तो इस तरह से इसकी टोटल लंबाई आते हैं तो उपर हमें इस तरह से एक सिधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है तो अब यहां पर हमें आस्तन का निशान लगाना है तो उसके लिए आपको एक ट्रिक ध्यान रखनी है कि आपका जो भी हीप साइज है उसे तीन से पहले डिवाइड कर लेना है और फिर उसमें दो इंच प्लस कर लेना है तो इस तरह से मैंने नाइन इंच पर निशान लगा दिया है और चोड़ाई में वन इंच पर और कुछ इस तरह का हमें आसन का शेप दे देना है तो इस सलवार में आपको आसन थोड़ा लूज होगा तो चलेगा पैंट में इसे थोड़ा टाइट रखना होता है तो इसमें हम जो दो इंच प्लस करते हों से सिर्फ वन इंच प्लस करना है और इस तरह से हम नीचे महरी का निशान लगाएंगे साड़े साथ इंच पर और आसन से इसे जोइंट कर लेंगे तो आई होप कि आपको आसन के लिए जो भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गया होगी हिप को आपको थड़ी से डिवाइट करना है और फिर उसमें दो इंच प्लस करना है और यहां पर नीचे हम इस तरह से करस्मेक लाइन ट्रो करेंगे जिससे जब हम मोहरी फोल्ड करेंगे तो अंदर का कैनवास से वो बाहर नहीं देखेगा और बाकी इसकी एज़िटीज हमने जो मार्किंग की है उसकी कटिंग कर लेनी है तो अब यहां पर यह ट्राइंगल जैसा पीस बचा है उसमें से हम बेल्ट की कटिंग करेंगे तो यहां पर हमारी बेल्ट का हमें तयार चाहिए सात इंच तो हम यहां पर दस इंच पर इस तरह से निश्चान लगा के यहाँ पर ऐसे तिर्शी लाइन ट्रॉ कर लेंगे बस हमें इतने ही कटिंग करनी है ज्यादा कुछ नहीं करना है तो इसे पहले इस तरह से कट कर लेना है और उपर जो फोल्ड साइड है उसे भी हमें कट कर लेना है तो यहाँ पर हीप साइज से 40 इंच और बेल्ट हमें चाहिए 44 इंच का तयार चाहिए और बाकी हमने सिलाई मार्जिन लेती हुए टोटल हमने इसकी जो लंबाई रखी है वो रखी है 25 इंच ऐसे दोनों 25 इंच के आपको इस तरह से बेल्ट सायर करने है तो इसे जोइंट करने के लिए आपको जो तीर्षा वाला पाठ है उस तरब से जोइंट करना है और छोटा पाठ और बड़ा पाठ दोनों को कुछ इस तरह से रखते हुए इसके उपर सिलाई लगा देनी है अब इसे सीधी साइड मोड़ते हुए इसके उपर भी एक और सिलाई हमें लगा देनी है तो यहाँ पर एकदम ऐसे आसान तरीके से ये बेल्ट का शेप आजाएगा रेक्टेंगल जैसा हमारा पीस बन जाएगा तो अब यहाँ पर दूसरा वाला जो पाठ है उसे भी सेमें इस तरह से तयार कर लेना है तो अब यहाँ पर हम दोनों पाठ को ऐसे डबल फोल्ड करके कुछ इस तरह से बिछा देंगे अब इसकी लंब चोड़ाई हमें रखनी है 10 इंच तो हमें 7 इंच का तयार बेल्ट चाहिए तो हम 10 इंच रखेंगे और फिर बेल्ट तयार करने के बाद अगर कुछ कम ज्यादा होता है तो हम इससे काट लेगे पर अभी हम इससे 10 इंच रख रहे है और इसकी चोड़ाई इस तरह से रखनी है 12 इंच तो यहाँ पर हमारा जो नाप होगा वो 11 इंच का होगा और 11 इंच हमने सिलाई मार्जिन के लिए लिया है तो इस तरह से हमारे जो टोटल लेंद है हिप की वो 40 इंच है तो हमें बेल्ट को 44 इंच का तयार रखना है और बाकी हमें 1 इंच सिलाई मार्जिन के लिए लेना है तो सबसे पहले हम दोनों पार्ट्स को इस तरह से जोइंट कर लेंगे तो यहाँ पर ये बेक साइड के लिए जोइंट लग शुका है अब हमें उपर नाड़े के लिए एक पट्टी बनानी है तो उसके लिए पहले हम आदा इंच जितना फोल्ड कर देंगे पूरे में और फिर अब हम दोनों पार्ट्स को कुछ इस तरह से रॉंग साइड में ऐसे मिला लेना है और फिर इसके उपर मैं आपको मार्किंग करके दिखाती हूँ आगे की तो यहाँ पर आपको पहले उपर से नीच की तरफ डेड़ इंच पर मार्क लगाना है फिर बीच में वन इंच जितना गैप रखना है और इसकी चोड़ाई हम रखनी है वन इंच तो इस तरह से ये तीन आपको निशान लगा देना है फिर इस तरह से लाइन रो कलनी है तो जहाँ पर मैंने ये निशान लगा है हमें वहीं पर सिलाई लगानी है और बीच में सिलाई नहीं लगानी है ये हमारा अंदर नाड़े के लिए होल बनेगा तो देखिए आपको यहां से पहले सिलाई लगाना स्टार्ट करना है और यहां पर आते हुए आपको सिलाई को रोक देना है फिर इसे उठा के हमने जो दूसरा माक लगा है वहां पर रखते हुए मैं आगे सिलाई को बढ़ाना है तो आपको सेम इस तरह से फिर से एक और सिलाई लगा देनी हैं जिससे ये पक्का हो जाएगा अब बीच में से इस धागे को काट लेना है और फिर इसे कुछ इस तरह से खोलना है और फिर दोनों साइड हमें सिलाई लगा देनी है तो देखिए इस तरह से मैंने इस सिलाई लगा दी है फिर इसे इतना डेड़िंग इतना फोल्ड कर देना है और इसके उपर फिर से हमें सिलाई लगा देनी है तो यहां पर यह उपर नाड़ा डालने के लिए यह पट्टी तयार हो चुकी है अब हम नीचे से कपड़े को युवन कर लेंगे और अगर आपको 7 इंच से यहां पर ज्यादा बनता है तो आप निशान लगा कर उसे काट भी सकते हैं मेरा यहां पर फिक्स आ रहा है अब ज्याइंट के तो अब हम यहां पर खेर वाला पाट लेंगे और इससे पहले आसन से दोनों साइड से ज्याइंट कर लेंगे तो आगे अब हमें इसमें प्लिट्स डालनी है तो इसके लिए मैंने उपर वाला बेल्ट लिया है और आगे की साइड से यहां पर हम इस तरह से रखेंगे नीचे वाले पाट को मिलाते हुए और यहां से हमें यह जो हमने यह कट लगाया था वहां तक हमें इसकी पूरी प्लिट्स डालनी है तो यहां मैंने जो घेर है उसको भी चार पार्ट में डिवाइड करके कट लगाये थे और इस तरह से बेल्ट में भी चार पार्ट करके कट लगाये थे तो इन चारों पार्ट को हमें मिलाते हुए हम प्लिट्स लगाएंगे तो यह सारी प्लिट्स एवन लगेगी तो अब यहाँ पर आने के बाद आपको प्लिट्स की जो साइड है उसे चेंज करना है तो यहाँ पर एक पेर की हमने सारी प्लिट्स बना दी है और दूसरे पेर की जो प्लिट्स से उन्हें हमें सामने की साइड कर देना है यानि कि दोनों साइड की प्लिट्स को हमें आमने सामने रखना है यह इस तरफ है तो इसे हमें कुछ सामने की साइड इस तरफ रखना है और ऐसे प्लिट्स बनाते हुए हमने जो मिडल पॉइंट के लिए कट बनाए है वहां तक आपको मेजरमेंट लेते हुए प्लिट्स बना देनी है तो आप देख सकते हैं सारे में मैंने चुननटे डाल दी है यह आमने सामने आई है और सेम इसी तरज से पीछे भी हुआ है अब यहां पर हम इस तरह से बिल्ट के उपर एक धार सिलाई लगा देंगे जिससे फिनिशिंग अच्छी आती है और जो हमने चुननटे डाली है वो अच्छे से बैठ जाती है इसके लिए अब यहां पर मोहरी वाले पार्ट में आ जाएंगे तो यहां पर मैंने डेड़ इंच चोड़ा बुक्रम लिया है और इसे रॉंग साइड में लगाना है तो सबसे पहले हम हाफिं जितने पट्टी को कुछ इस तरह से इसके उपर फोल्ड कर देंगे और फिर इसे एक और बार फोल्ड करके इसके उपर सिलाई लगा देंगे तो यहां पर मोहरी को मैंने कुछ इस तरह का डिजाइन देते हुए तैयार कर लिया है अब इसे फोल्ड करके 7 इंच पर निशान लगाना है और पूरे में सिलाई लगा देनी है तो यहां पर यह हमारा सलवार तयार हो चुका है अब हम इसमें नाडा डालके दिखाएंगी तो आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग के साथ बेल्ट का काम हुआ है और पूरी सलवार भी अच्छे से रेडी हो चुकी है तो अगर आप वी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करके पास वाले बेल आइकन को हिट करें थेंक्स पूर वाचिंग